मैं यतिवर्य कुमार विजय आज आपको दैनिक यति राशिफल के अंदर 7 अक्टूबर 2018 रविवार के दिन का राशिफल बताऊंगा। जैसा कि आप जानते हैं, आज दिनांक सात अक्टूबर 2018 रविवार का दिन है। आसोज मास कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि है। यह त्रयोदशी तिथि दोपहर को दो बजकर तीन मिनट तक रहेगी। उसके बाद में चतुर्दशी तिथि शुरू हो जाएगी। आज पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र दोपहर को तीन बजकर उन्नीस मिनट तक रहेगा, फिर उसके बाद में उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र शुरू हो जाएगा। चंद्रमा सिंह राशि में संचार कर रहा है और रात को आठ बजकर बावन मिनट के बाद में कन्या राशि में प्रवेश करेगा। आज का राहु काल दोपहर को, दोपहर के बाद में शाम को चार बजकर सैंतालीस मिनट से लेकर शाम को छः बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त दोपहर को बारह बजकर दो मिनट से लेकर बारह बजकर उनपचास मिनट तक रहेगा। आज के दिन सर्वार्थ सिद्धि योग भी है। यह योग दोपहर को तीन बजकर उन्नीस मिनट से कल सूर्योदय के समय तक रहेगा। आज दोपहर में दो बजकर तीन मिनट से मध्य रात्रि के बारह बजे के बाद से बारह बजे के बाद छियालीस मिनट तक भद्रा भी रहेगी। भद्रा के समय में कोई भी शुभ काम नहीं करना चाहिए। रविवार को पश्चिम दिशा की दिशा में दिशा शूल रहता है, तो पश्चिम दिशा की दिशा में यात्रा को जहां तक हो सके टाल देना चाहिए। अब देखते हैं आज के दिन के बारह राशि के लिए कैसा रहेगा दिन। सबसे पहले लेते हैं मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। पांचवा स्थान का चंद्रमा है। कर्म स्थान में बैठे मंगल की आठवीं दृष्टि भी चंद्रमा के ऊपर है। यह समय अच्छा आपका रहेगा, आज का दिन अच्छा रहेगा। ऐसा संकेत मिल रहा है कि आज आपको कोई भी शुभ समाचार मिल सकता है, कोई भी आपका बड़ा काम जो रुका अटका था वह भी पूरा हो सकता है। आज के गोचर के अनुसार कोई भी जटिल काम आज आप हाथ में लेंगे तो वह आपका काम पूरा हो जाएगा। अब लेते हैं मिथुन राशि, वृषभ राशि। दूसरे नंबर की है वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों के लिए दिन थोड़ा सा समझकर काम करने वाला है। अगर समझकर काम करेंगे तो इससे आपको लाभ होगा। आज के गोचर के अनुसार चंद्रमा आपके चौथे स्थान में गोचर कर रहा है या विराजमान है और मंगल की दृष्टि भी है, तो सुख और सुख के साधनों में आज आपके बढ़ोतरी तो होगी निश्चित तौर से। कहीं पर आज पैसा फंसने से भी आपका बच जाएगा। आज शाम को आपका समय अच्छा बीतेगा। आपको यह महसूस हो जाएगा कि आज आपका पैसा कहीं ना कहीं फंसने से बच गया है।
अब देखते हैं मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों के लिए समय अच्छा है। आज के गोचर के अनुसार पराक्रम स्थान और भाई बहन स्थान का चंद्रमा आपके लिए आज आय के नए रास्ते खोलने वाला रहेगा। कहीं से भी आपको धन लाभ होने की पूरी संभावना है। परिवार में कोई शुभ समाचार आने से खुशियाँ बढ़ेगी। मित्र आपके घर पर मिलने के लिए आएँगे। अब देखते हैं कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए दूसरे और धन कुटुंब स्थान का चंद्रमा आज थोड़ा सा आपके मन में किंतु परंतु या कोई शंका बनाकर रखेगा। इससे आपके मन में थोड़ा सा आत्मविश्वास की हो सकता है कमी महसूस हो आपको। आज के गोचर के अनुसार परिवार की ज़रूरतों को आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते और उसको पूरा करना चाहेंगे तो पूरा करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, बहुत ज़्यादा परिश्रम करना पड़ेगा और धन भी खर्च करना पड़ेगा। अब देखते हैं सिंह राशि। सिंह राशि वालों के लिए आज का दिन अच्छा है। आपकी ही राशि के अंदर चंद्रमा का गोचर हो रहा है, यह शुभ संकेत है। लेकिन आपके राशि के स्वामी सूर्य से चंद्रमा का द्वादश योग बना हुआ है, इसलिए आज आपका दिन तो इच्छा अनुसार बीतेगा, लेकिन आपको कोई अच्छा खासा खर्च भी मित्रों या फिर परिवार के लिए आपको करना पड़ेगा। अब देखते हैं कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए दिन थोड़ा सा विपरीत गोचर वाला हो गया है, इसलिए आज के दिन आप थोड़ा अपनी इच्छाओं को कम करें और ज़रूरतों पर अधिक ध्यान दें। अगर ज़रूरी ना हो तो आज किसी से कोई धन या किसी प्रकार की वस्तु उधार में न ले या मांग कर न ले। अगर आपने ऐसा किया तो हो सकता है आपको इस बात का या इससे कोई नुकसान भी भोगना पड़ सकता है। आज आपका बारहवें स्थान का चंद्रमा है। धन के लेन देन के प्रति आज आप बहुत सावधान रहे। तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए आज का दिन अच्छा है, शानदार है। आज के गोचर के अनुसार तो लाभ स्थान का चंद्र आपके लिए कुछ लाभ वाला काम जरूर पूरा करेगा और आपको खुशी भी मिलेगी, आपको खुशखबरी भी मिलेगी। दोपहर तक कोई शुभ संदेश भी मिलने की उम्मीद आप रख सकते हैं, कर सकते हैं। व्यापारिक स्थिति आपकी अच्छी रहेगी, लाभ होगा और आपको कोई यात्रा आदि करना है तो भी आज आप कर सकते हैं। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों के लिए आज का दिन या आज का जो गोचर है वह पक्ष का बना हुआ है। धीमे धीमे ही सही आपका काम अब आगे बढ़ता रहेगा, चलता रहेगा। अगर आप इस समय में भविष्य को सोचकर अपने काम के विस्तार के विषय में आ, कोई योजना बना रहे हैं या कोई सलाह मशवरा कर रहे हैं तो आप अब नए काम को शुरू करने की तैयारी या कर सकते हैं, योजना बना सकते हैं। आज आपको शाम तक खुश होने के लिए कोई न कोई मौका या अवसर ज़रूर मिलेगा। अब देखते हैं धनु राशि। धनु राशि वालों के लिए आज का दिन ठीक रहेगा। आज के गोचर के अनुसार अष्टमेश चंद्र नवम भाग्य भाव में बैठा है, दूसरे धन भाव में बैठा मंगल भी चंद्रमा को देख रहा है, इसलिए आज आपके सभी काम बनेंगे और आवश्यकता अनुसार आज आपको धन मिलने के भी पूरे प्रबल योग बने हुए हैं और आज आपको कहीं यात्रा पर भी जाना पड़ सकता है। अब देखते हैं मकर राशि। मकर राशि वालों के लिए दिन थोड़ा सा विपरीत हो गया है। आज के दिन के गोचर के अनुसार धन हानि या शारीरिक तकलीफ का सामना आपको करना पड़ सकता है। किसी से आज उलझने से बचे और अपना वाहन आदि धीमी गति से चलाए, नया कोई काम करे ना करे। यात्रा को टाल देवें आज और बाहर के खाने का भी आज त्याग करें। बाहर के भोजन को आज आप ना ले, होटल में खाना या कहीं और रेडी गाड़ी पर जाके खाना हुए तो आज उसको नहीं खाना है। अब देखते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के लिए आज का दिन अच्छा है और चंद्रमा की दृष्टि आपकी राशि पर सीधी है, इसलिए आज कुछ अच्छा काम बनेगा और परिवार की स्थिति भी सुधरेगी। अभी कोई साझेदारी में काम कर रहे हैं तो आप आज अपने साझेदार के साथ बैठकर सलाह मशवरा कर सकते हैं, अपने काम धंधे को आगे बढ़ाने के लिए कोई योजना बना सकते हैं। आज आपकी पारिवारिक स्थिति अच्छी रहेगी। आज आपका जीवन साथी आपसे खुश रहेगा और आपके प्रति संपूर्ण रूप से समर्पित भाव से रहेगा, काम करेगा। अब देखते हैं मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए आज का दिन बेहद तनाव भरा या थकान युक्त हो सकता है, रहेगा। अगर आपके ऊपर कोई कर्ज है तो आज उसको चुकाने को लेकर परेशानी पैदा हो सकती है। अपने शरीर का ध्यान रखें। यात्रा को आज के दिन टालना ठीक रहेगा। अच्छे व्यवहार का शुभ परिणाम मिल जाएगा, मगर आज आपको मानसिक तनाव या चिंता किसी बात की बनी रहेगी। आज आपका छठा चंद्रमा है, यह रोग ऋण शत्रु स्थान का है। शारीरिक, मानसिक और आर्थिक रूप से आपको कुछ न कुछ परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। मैं आपके सामने रोज़ाना दैनिक यति राशिफल का वीडियो पोस्ट करता हूँ। लिखित में भी मेरे फेसबुक के यति महाराज पेज पर मैं आपको लिखित में राशिफल भी भेजता हूँ। अभी बीच में कुछ दिनों पहले मेरा कुछ थोड़ा सा छोटा सा कोई एक्सीडेंट हो गया, मैं गिर गया, मेरे हाथ में थोड़ा सा लगी हुई है ज़्यादा। मैं अभी लिखित में कम से कम तीन चार दिन और आपके सामने राशिफल पोस्ट नहीं कर पाऊँगा। इस बात का तो मुझे दुख रहेगा कि आप लोग मेरे लिखित राशिफल का इंतज़ार बहुत बेसब्री से करते हैं, लेकिन मैं आपकी सेवा में अभी तीन चार दिन और लिखित राशिफल नहीं भेज पाऊँगा।
आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में घंटी के बटन को भी दबा दें। अब मैं आपको कल से गुरु के विषय, गुरु के राशि परिवर्तन के विषय में वीडियो के माध्यम से जानकारी दूंगा। मेष राशि का अलग, वृषभ राशि का अलग, इस प्रकार से बारह राशि का बारह वीडियो बनाकर मैं आपको पोस्ट करूंगा। तो आप मेरे सभी वीडियो को अपनी राशि के अनुसार ज़रूर देखें, लाइक करें और आगे भी अपने सभी मिलने वाले ग्रुप में या किसी कांटेक्ट में हो तो उनको आगे शेयर ज़रूर करें। नवरात्रि के नौ दिनों के अंदर मैं आपको अलग अलग प्रकार के देव अलग अलग देवियों के अलग अलग पूजन की विधि भी मैं बताऊंगा। घट स्थापना का मुहूर्त आदि मैं विधि विधान सब आपको बताऊंगा। आप मेरे वीडियो को, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और आगे दीपावली पर आपको लक्ष्मी पूजन कैसे करना है, लक्ष्मी पूजन का मुहूर्त क्या रहेगा, गादी स्थापना की मुहूर्त क्या रहेगी, मैं आपको हर एक विषय की जानकारी वीडियो के माध्यम से दूंगा। इसलिए मेरा आपसे विशेष अनुरोध है, मेरा आपसे विशेष निवेदन है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे जैसे जैसे वीडियो पोस्ट होते रहेंगे वो आपको नोटिफिकेशन के द्वारा सूचना मिलती रहेगी। आप मेरे वीडियो को देख देख, देखते रहें। हो सकता है कि आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं आप तक वीडियो पहुंचा पाऊं या नहीं पहुंचा पाऊं, इसलिए आप मेरे वीडियो को नहीं देख पाएंगे। तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास के घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आने वाले समय के सारे वीडियो, लगभग हर एक दिन एवरेज दो वीडियो मेरे पोस्ट हो, होंगे, वो आप ज़रूर देखें। जय जिनेंद्र।